1997 में geological survey of india ने एक रिपोर्ट पब्लिश करी थी जहां उन्होंने कहा था कि jammu and kashmir में lithium reserves हो सकते हैं, पर इस रिपोर्ट पर कुछ फॉलोअप हुआ नहीं। 26 साल के बाद 9 फरवरी को India की मिनिस्ट्री ऑफ माइंस ने एक भयंकर अनाउंसमेंट करी कि India की हिस्ट्री में पहली बार lithium डिपॉजिट्स पाए गए हैं जम्मू और कश्मीर के रीसी डिस्ट्रिक्ट के सलाला हिमाना एरिया में। 5.9 मिलियन टन्स के डिपॉजिट पाए गए हैं। इस डिस्कवरी की कई लोग इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि इसका मतलब है कि अब दुनिया में 5th largest deposits India में है। lithium को white gold कहा जाता है क्योंकि lithium एक ऐसा मेटल है जिसकी डिमांड बहुत ज्यादा है पर सप्लाई कम। इनफैक्ट पिछले 2 सालों में lithium का प्राइस 900% तक बढ़ा है। हाँ, 900%। lithium एक बहुत लाइट मेटल है जो एक बहुत जरूरी कंपोनेंट है उन बैटरीज को बनाने के लिए जो कई इलेक्ट्रॉनिक्स में यूज की जाती हैं। पर lithium की सबसे इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स की बैटरीज में। 2030 तक ईवीज की एनुअल मार्केट 800 बिलियन डॉलर तक की हो सकती है, जिसका मतलब है कि इस डिपॉजिट्स की वजह से India और इंडियन कंपनीज बहुत ज्यादा पैसा कमा सकती हैं। अभी एक देश कंट्रोल करता है ईवी बैटरीज की मैन्युफैक्चरिंग को, चाइना। एक Chinese company Contemporary Amperex Technology Co Limited या फिर कैटल पूरी दुनिया की 34% बैटरीज बनाती है। टेस्ला भी अपनी बैटरीज इस कंपनी से खरीदती है। तो lithium की डिस्कवरी के बाद क्या India एक ईवी सुपर पावर बन सकती है? इसी के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ इस वीडियो में, और मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि lithium क्या है और lithium batteries बनती कैसे है। ये है योहान ऑगस्ट आर्फेडसन, एक स्वीडिश केमिस्ट। 1817 में वो अपनी लैब में काम कर रहे थे जब उनको एक नया सिल्वरी वाइट एलिमेंट दिखा। ये एलिमेंट बहुत हल्का था और रिएक्ट बहुत इजीली करता था। इसको बुलाया गया lithium, जो बना ग्रीक शब्द लीथोस से, जिसका मतलब है स्टोन। अब lithium डिस्कवर तो 1817 में हुआ, पर हमें करीब 100 साल लग गए उसकी फुल पोटेंशियल समझने के लिए, और ये हुआ एक जियोपॉलिटिकल क्राइसिस की वजह से। 1970s में पूरी दुनिया में एक एनर्जी क्राइसिस चल रहा था। इसराइल और कई अरब देशों के बीच में जंग छिड़ गई थी, जिसकी वजह से कई अरब देशों ने डिसाइड किया कि वो अमेरिका को तेल बेचना बंद कर देंगे, क्योंकि अमेरिका और उसके साथी देश इसराइल को सपोर्ट कर रहे थे उस जंग में। उस समय एक इंग्लिश केमिस्ट स्टैनली विटिंगम के दिमाग में एक आइडिया आया। स्टैनली एक्सॉन मोबिल के लिए काम करते थे, दुनिया की सबसे बड़ी ऑयल कंपनी में से एक। स्टैनली ने सोचा कि क्यों ना हम एक rechargeable बैटरी बनाएं जिससे हमारी डिपेंडेंस ऑयल पर कम हो जाए। इस बैटरी बनाने के लिए स्टैनली ने lithium को यूज किया, क्योंकि lithium हल्का भी था और इलेक्ट्रोकेमिकल भी था। किसी भी मटेरियल को इलेक्ट्रोकेमिकल तब बुलाया जाता है जब वो अपने अंदर के केमिकल रिएक्शन को यूज करके इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस कर पाए। स्टैनली विटिंगम ने बैटरीज के कई प्रोटोटाइप्स बनाए, पर ये बैटरीज शॉर्ट सर्किट कर गई और उनमें आग लग गई। कुछ साल बाद एक अमेरिकन साइंटिस्ट और एक जापानीज केमिस्ट ने पहला प्रोटोटाइप बनाया lithium ion battery का। एक lithium ion battery के चार कंपोनेंट्स होते हैं, कैथोड, एनोड, सेपरेटर और इलेक्ट्रोलाइट। एनोड होती है बैटरी की नेगेटिव साइड और कैथोड होती है positive side. Lithium ion battery में इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव साइड से पॉजिटिव साइड तक जाते हैं और फिर उधर स्टोर हो जाते हैं। यही स्टोरेज बैटरी को एनर्जी देती है और ये एनर्जी हम लैपटॉप या फिर अपने फ़ोन में यूज़ करते हैं इन बैटरीज के ज़रिए। जो इलेक्ट्रोलाइट होता है वो एक स्पेशल लिक्विड होता है एनोड और कैथोड के बीच, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन्स एनोड से कैथोड की तरफ जाते हैं। और जो सेपरेटर होता है वो एक पतली सी लेयर होती है जो एनोड और कैथोड को अलग अलग रखती है, क्योंकि वो अगर टच में आ गए तो बैटरी शॉर्ट सर्किट हो जाती है। पर lithium के अलावा उनको कई और चीज़ों की भी ज़रूरत पड़ती है, जैसे एनोड को बनाने के लिए lithium मिक्स किया जाता है ग्रेफाइट में और कैथोड को बनाने के लिए lithium मिक्स किया जाता है कोबाल्ट या फिर निकल में। 1991 में सोनी ने इसी टेक्नोलॉजी को कमर्शियलाइज किया था और उसके बाद lithium ion batteries वो अपने कई इलेक्ट्रॉनिक्स में यूज करने लग गए। इसलिए आप अपना कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम उठा लो, लैपटॉप हो, कैमरा हो या फिर फोन। इसके अलावा बड़ी बड़ी इंडस्ट्रियल मशीन्स और सैटेलाइट्स में भी lithium ion batteries यूज करी जाती हैं। पर करीब 90% lithium ion batteries आपके फोन या फिर दूसरे इलेक्ट्रॉनिक्स में यूज नहीं करी जाती, बल्कि उनकी डिमांड आती है इलेक्ट्रिक व्हीकल से, ईवीज, जिसके बारे में ही पूरी लड़ाई है। ये है टेस्ला मॉडल 3। आपको लग रहा होगा कि ईवीज बहुत नई चीज़ है, पर आप बिल्कुल गलत हैं। करीब 100 साल पहले ईवीज ऐसी नहीं दिखती थी, बल्कि ऐसी दिखती थी। 1900s में अमेरिका में करीब 33% गाड़ियां इलेक्ट्रिक थी, पर उनकी पॉपुलैरिटी गिर गई जैसे पेट्रोल और डीजल की गाड़ियां इंट्रोड्यूस हुई मार्केट में। उन ईवीज में ये प्रॉब्लम थी कि वो लेड एसिड बैटरीज यूज करती थी। लेड एसिड बैटरीज की प्रॉब्लम ये होती कि उनको चार्ज करने में भी बहुत टाइम लगता है और गाड़ी लंबे रास्ते जा भी नहीं पाती, यानी कि इन बैटरीज की रेंज कम होती है। तो करीब 50 साल के लिए सब ईवीज को भूल गए।
What? Bro, what are you talking about, man?
पर ये चेंज हुआ 1970s में। ये वही समय था जब इसराइल और अरब देशों के बीच में जंग चल रही थी। तो यूएस जैसे देश सोच रहे थे कि हम अपनी ऑयल की डिपेंडेंस कैसे कम करें। इसलिए तब दो तरीके की नई बैटरीज आई मार्केट में, निकल कैडमियम बैटरीज और lithium ion batteries. अब ये बैटरीज लेड एसिड बैटरी से बेहतर जरूर थी, पर वो बहुत महंगी थी, जिसका मतलब था कि पेट्रोल और डीजल की गाड़ियों को नहीं हरा सकती थी वो। फिर 21वीं सदी में आई निकल मेटल हाइड्रेट बैटरीज, जिसको टोयोटा ने अपने हाइब्रिड गाड़ियों में स्टार्ट करना यूज किया। हाइब्रिड गाड़ियां वो होती हैं जो डीजल पेट्रोल भी ले सकती हैं और इलेक्ट्रिक भी ले सकती हैं। अब उस समय lithium ion batteries मार्केट में तो थी, पर ये माना जाता था कि ये बैटरीज बहुत अनस्टेबल है, इसलिए इन बैटरीज में आग लगने का डर ज्यादा था। पर जैसे जैसे lithium पर और रिसर्च होने लगी EV car companies lithium ion batteries को यूज करने लग गई। इस वजह से आपको 90% से ज़्यादा ईवीज में lithium ion batteries ही मिलेंगी। इसके कई कारण हैं, जैसे इन बैटरीज की हाई एनर्जी डेंसिटी है, यानी कि वो छोटे से एरिया में ज़्यादा एनर्जी स्टोर कर पाते हैं। दूसरा कारण है कि lithium हल्का होता है, इसकी वजह से ये बैटरीज भी हल्की होती है। अगर बैटरी हल्की है तो गाड़ी भी हल्की होगी, और अगर गाड़ी हल्की है तो उसकी रेंज भी ज़्यादा होगी। फिर इन बैटरीज की सेल्फ डिस्चार्ज रेट भी कम होती है। सेल्फ डिस्चार्ज रेट का मतलब है कि जब इन बैटरीज को यूज नहीं किया जा रहा तो उनका चार्ज खुद इतना कम नहीं होगा। इतनी ज़रूरी हो गई है lithium ion batteries की अगले 8 सालों के दौरान इनकी डिमांड 7 गुना बढ़ जाएगी। और हम जानते हैं कि पूरी दुनिया भर में ईवीज की कितनी डिमांड बढ़ रही है। इंडियन सरकार ने खुद कहा है कि 2030 तक 30% प्राइवेट गाड़ियां पूरे देश में ईवीज होनी चाहिए। इसी वजह से लोग इतना खुश हो रहे हैं कि India को white gold मिल गया, मानो सफेद सोना। पर क्या India lithium ion batteries बना पाएगा? ये इतना आसान नहीं, क्योंकि एक देश है जो इस पूरी सप्लाई चेन को कंट्रोल करता है, चाइना। इन बैटरीज को बनाने के लिए 5 स्टेप्स चाहिए होते हैं। पहला स्टेप है माइनिंग। अगर हम lithium की बात करें तो 4 देश मोटा मोटी lithium को कंट्रोल करते हैं, ऑस्ट्रेलिया और फिर साउथ अमेरिका में 3 देश जिनको lithium ट्रायंगल कहा जाता है। पिछले साल India ने 13,000 करोड़ का lithium इंपोर्ट किया और बैटरीज में नाम चाहे lithium का हो, पर हमें दूसरी चीजों की भी जरूरत होती है, जैसे कोबाल्ट या फिर निकल। तो अगर India को lithium मिल भी जाए, कोबाल्ट, निकल और मैग्नीशियम जैसी चीजें तो हमें इंपोर्ट करनी ही होगी। दुनिया का 60% कोबाल्ट है एक अफ्रीकन देश डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो में, पर इस देश का करीब 70% माइनिंग सेक्टर पर चाइनीज कंपनीज का कब्जा है। दूसरा स्टेप है रिफाइनिंग का। एक बैटरी बनाने में जो मटेरियल्स होते हैं वो बहुत साफ होने चाहिए, इस वजह से lithium और निकल जैसी चीजों को रिफाइन करना पड़ता है और इस स्टेप में भी कब्जा है चाइना का। चाइना के पास दुनिया का 13% lithium है, पर प्रोसेसिंग में उनका 58% तक कब्जा है। चाइनीज कंपनीज ने बिलियन डॉलर की डील साइन कर ली है बोलिविया से, ताकि वो बोलिविया से lithium को इंपोर्ट करे और चाइना में प्रोसेस करे। ऑस्ट्रेलिया का जो सबसे बड़ा lithium माइन है उस पर मेजॉरिटी शेयर भी एक चाइनीज कंपनी का है। फिर तीसरा स्टेप है बैटरी के कंपोनेंट्स को बनाना, कैथोड, एनोड, इलेक्ट्रोलाइट या फिर सेपरेटर। दुनिया का 78% कैथोड कहाँ प्रोड्यूस होता है?
China,
दुनिया का करीब 66% एनोड कहाँ प्रोड्यूस होता है?
China,
दुनिया के 43% सेपरेटर्स कहाँ बनते हैं?
China,
और इन मटेरियल्स की प्रोसेसिंग को कौन कंट्रोल करता है?
China.
तो आप समझ गए। नेक्स्ट स्टेप है बैटरी को बनाना। ये सबसे टेक्नोलॉजिकली एडवांस स्टेप है। इस स्टेप में बेसिकली जो सेल्स बनते हैं उनको एक साथ जोड़ा जाता है और एक बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम लगाया जाता है। Battery management system basically battery को कंट्रोल करता है। इस बैटरी को बनाने के लिए बहुत एनर्जी चाहिए होती है, एकदम कंट्रोल्ड कंडीशंस में की जाती है ताकि किसी तरीके का मॉइस्चर या फिर इम्प्योरिटीज या फिर धूल ना हो। तो इस चीज़ के लिए आपको एक एडवांस टेक्नोलॉजी भी चाहिए और वर्ल्ड क्लास फैक्ट्री भी। और 3 कंपनीज हैं जो दुनिया की 65% बैटरीज मैन्युफैक्चर करती हैं। कोरिया में सैमसंग, जापान में पैनासोनिक और चाइना में कैटल। कैटल पूरी दुनिया की 34% बैटरीज प्रोड्यूस करती है। और इसी वजह से India और यूएस में इतनी खलबली मची हुई है, क्योंकि इन बैटरीज के सप्लाई चेन के हर स्टेप में चाइना का हाथ है। India और यूएस को डर है कि मान लो अगर चाइना के खिलाफ कोई जंग हो गई और चाइना ने डिसाइड किया कि वो बैटरी के नल को बंद करने वाले हैं, तो हमारी इलेक्ट्रिक गाड़ी और लैपटॉप्स का क्या होगा। पर एक और कारण है जिसकी वजह से India के लिए बहुत जरूरी है अपनी खुद की बैटरीज बनाना। प्रॉब्लम यह है कि बैटरी पैक्स India में बनाने के लिए करीब 60% कंपोनेंट्स चाइना से आते हैं, पर ये चाइनीज कंपोनेंट्स India के एनवायरनमेंट के लिए सूटेड नहीं है। India में ज़्यादा गर्मी होती है और ये कंपोनेंट्स उतनी गर्मी सहन नहीं कर पाते, जिसकी वजह से बैटरीज की ढंग से चार्जिंग नहीं होती और आग लगने का भी डर रहता है। अगर हमारी बैटरीज को राजस्थान की गर्मी से लेकर लेह लद्दाख की सर्दी में काम करना होगा तो India को खुद कंपोनेंट्स बनाने होंगे टेम्परेचर को ध्यान में रखते हुए। अब India में कई कंपनीज बैटरी को मैन्युफैक्चर कर रही हैं, पर ये कंपनीज पूरी सप्लाई चेन को कंट्रोल नहीं करती। वो बस सेल्स को बाहर से इंपोर्ट करती हैं, एक साथ लगाती हैं और फिर वो एक बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम उसमें लगा देते हैं एक बैटरी बनाने के लिए। ओला, एथर और अमारा राजा जैसी कंपनीज ऐसा ही करती हैं। तो इंडियन कंपनीज मटेरियल्स को ना ही प्रोसेस करती हैं, ना सेल के कंपोनेंट्स इतना बनाती हैं और ना सेल्स को इतना मैन्युफैक्चर करती हैं। हम मोस्टली बने बनाए सेल्स लेते हैं और बैटरीज बनाते हैं। पर इंडियन सरकार इसको चेंज करना चाहती है, जिसकी वजह से उन्होंने एक स्कीम लॉन्च करी है उन कंपनीज के लिए जो सेल्स को India में ही मैन्युफैक्चर करेंगी। तोशिबा और सुजुकी जैसी कंपनीज इन स्कीम्स को यूज भी कर रही हैं सेल्स को मैन्युफैक्चर करने के लिए India में। India में खास बात यह है कि लेबर कॉस्ट कम है, जिसकी वजह से एक एनालिसिस ने दिखाया कि एक सेल मैन्युफैक्चर करने के लिए India सबसे सस्ते देशों में से एक है। पर यह चीज़ करना इतना आसान नहीं है। जैसे हमने बात करी कि सेल मैन्युफैक्चरिंग के लिए आपको एक बहुत वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी चाहिए होती है, तो हमें उसके लिए स्किल्ड लोग भी चाहिए होंगे और अच्छी टेक्नोलॉजी भी। टेक्नोलॉजी तो आ जाएगी, पर स्किल्ड लोग 1-2 हफ्ते में नहीं बनते। दूसरी प्रॉब्लम है कि कई कंपोनेंट्स और मटेरियल्स तो India अभी भी बाहर से ही इंपोर्ट करता है। जैसे एक इंडियन कंपनी है एप्सिलॉन कार्बन, जो सेल्स के एनोड बनाती है, क्योंकि India में बहुत ग्रेफाइट है। पर कैथोड और इलेक्ट्रोलाइट का क्या, जिनको बनाने के लिए India के पास मटेरियल ही नहीं है। पर हमें ये भी पता होना चाहिए कि lithium मिल गया, इसका मतलब ये नहीं है कि India के सारे चैलेंजेस सॉल्व हो गए। तो इसलिए सबसे पहले समझते हैं कि geological survey of india ने कहा क्या है। जब भी मिनरल्स की खोज होती है तो जियोलॉजिस्ट अपनी डिस्कवरी को एक कैटेगरी में डालते हैं। geological survey of india के ऑफिशियल्स ने इस डिस्कवरी को इन्फर्ड कैटेगरी में डाला है G3 step में। इसका मतलब क्या हुआ? यूनाइटेड नेशंस के हिसाब से किसी भी मिनरल डिपॉजिट को एक्सप्लोर करने के 4 स्टेप्स होते हैं। पहला स्टेप है G4, जहां देखा जाता है कि जो एरिया हमें मिला है वो और इन्वेस्टिगेशन करने लायक है भी या नहीं। और आखिरी स्टेप है G1, जहां एकदम डिटेल्ड एक्सप्लोरेशन करी जाती है।
जब हम किसी भी मिनरल को एक्सप्लोर करते हैं तो हम दो चीज़ें देखते हैं। पहला है क्वांटिटी, हमें कितने टन मिले हैं मिनरल के, और दूसरा है ग्रेड या फिर क्वालिटी। क्वांटिटी और ग्रेड से हमें पता चलता है कि उस मिनरल की कितनी वैल्यू होगी। और जब जियोलॉजिस्ट को अपनी खोज में एक मिनरल मिलता है तो वो उस मिनरल को एक कैटेगरी देते हैं, ये दिखाने के लिए कि उनको कितना कॉन्फिडेंस है अपनी खोज पर। ये तीन कैटेगरीज है, इन्फर्ड, इंडिकेटेड और मेजर्ड। इन्फर्ड का मतलब हुआ कि जियोलॉजिस्ट को अभी बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस नहीं है अपनी खोज पर, और मेजर्ड का मतलब हुआ कि उनके पास बहुत कॉन्फिडेंस है। अब geological survey of India G3 stage में था और इन्फर्ड कॉन्फिडेंस था उनका, यानी कि अभी ज़्यादा कॉन्फिडेंस नहीं है और दो और स्टेजेस बाकी हैं। इसीलिए India को अभी बहुत खुश होने की ज़रूरत नहीं है, अभी काम बाकी है।
पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त।
jammu and kashmir में lithium मिल गया, इसका मतलब ये नहीं है कि हमारी लॉटरी लग गई है। फिर ये भी गारंटी नहीं है कि lithium ion batteries ही फ्यूचर है electric vehicles का। मार्केट में एक नई तरीके की भी बैटरी आ रही है, सॉलिड स्टेट बैटरीज, जो lithium ion batteries के कंपैरिजन से ज़्यादा एनर्जी कम जगह में स्टोर भी कर लेती है और ज़्यादा सेफ भी होती है। इन बैटरीज में जो चार्ज पार्टिकल्स भी होते हैं वो ज़्यादा तेज़ी से हिलते हैं, जिसका मतलब है कि इन बैटरीज की चार्जिंग भी जल्दी हो जाती है। फिर कई लोग हाइड्रोजन गाड़ियों के बारे में भी बात कर रहे हैं, ऐसी गाड़ियाँ जो बैटरी से नहीं चलेंगी बल्कि हाइड्रोजन फ्यूल से चलेंगी। इन गाड़ियों में हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा बिजली बनाने के लिए, जिसका फायदा ये होगा कि आपको अपनी गाड़ी चार्ज नहीं करनी पड़ेगी। आपको मानो एक पेट्रोल पंप जैसी जगह जाना होगा और पेट्रोल की जगह हाइड्रोजन भरना होगा अपनी गाड़ी में। फिर तीसरी चीज़ है lithium ion batteries को रिसाइकल करना। कई देश और कंपनीज जानती हैं कि नई बैटरीज को लगातार बनाना इतना मुमकिन नहीं है, इसलिए क्यों ना हम बैटरीज को रिसाइकल करने लग जाएं। अब ये तीनों options, solid state batteries, hydrogen गाड़ियां या फिर lithium ion batteries की रिसाइकलिंग, ये तीनों मुमकिन तो है, पर अभी इनकी इतनी ज़्यादा रिसर्च हुई नहीं है, जिसकी वजह से तीनों ऑप्शन बहुत ही एक्सपेंसिव है। पर अगर फ्यूचर में ये तीनों सस्ते हो गए तो नए lithium की डिमांड शायद इतनी ज़्यादा ना हो। इसके अलावा चैलेंज ये भी है कि lithium को माइन करना बहुत इन्वायरमेंट फ्रेंडली नहीं होता है। lithium को माइन और रिफाइन करने के लिए हमें हाई टेम्परेचर की ज़रूरत होती है, जिसका सबसे कॉस्ट इफेक्टिव तरीका होता है फॉसिल फ्यूल्स को जलाना, जिसका मतलब है कि हवा में बहुत कार्बन डाइऑक्साइड जाएगा। lithium के 1 टन को माइन करने के लिए 15 टन कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होता है। दूसरी प्रॉब्लम है कि इस चीज के लिए बहुत पानी भी चाहिए होता है। 1 टन lithium के लिए 22 लाख लीटर पानी चाहिए होता है और jammu and kashmir के रीसी डिस्ट्रिक्ट में पहले से ही पानी की कमी है। इनफैक्ट पहले इस एरिया में पानी होता था, पर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुई जिसकी वजह से नेचुरल रिसोर्सेज पर इम्पैक्ट पड़ा है। जैसे 2015 में एक 6 किलोमीटर लंबा रेलवे टनल बना था इधर, जिसकी वजह से रीसी डिस्ट्रिक्ट के 5 गांव में पानी की कमी हो गई थी। इस एरिया में ग्राउंड वाटर की अब बहुत दिक्कत है। 2018 में साफ पानी की इतनी कमी हो गई थी कि गाँव वालों को गंदा पानी यूज करना पड़ा, जिसकी वजह से डायरिया और डिसेंट्री के केसेस बढ़ गए। और ऐसी ही प्रॉब्लम दुनिया के दूसरे एरियाज में भी देखी गई है। जैसे 2009 में एक lithium माइन से केमिकल लीक हो गया था टिबेट में, जिसकी वजह से आसपास की पूरी नदी पोल्यूटेड हो गई थी और मछलियां मर गई थी। एक लोकल आदमी ने बताया कि इस इंसिडेंट के बाद पूरी नदी में बदबू आने लगी और उसमें मरे हुए जानवर और मछलियां थी। इस वजह से कई लोग प्रोटेस्ट करते हैं lithium mining के खिलाफ। पोर्चुगल में lithium mining के खिलाफ प्रोटेस्ट हो रही थी क्योंकि लोगों को डर था कि उनके इरिगेशन सेंटर पर एक असर पड़ेगा। अर्जेंटीना में भी लोगों को डर था कि lithium mining से पानी की कमी और हो जाएगी। माइनिंग एक ऐसा उदाहरण है जहां फायदा चाहे करोड़ों लोगों को हो, पर नुकसान बस उन लोगों को झेलना पड़ेगा जो माइन के आसपास रहते हैं। इस वजह से इंडियन सरकार की ये जिम्मेदारी होगी उन लोगों को कन्विंस करना जो माइन के आसपास रहते हैं कि उनके घर और एनवायरनमेंट पर इस माइनिंग की वजह से इतना असर नहीं पड़ेगा। और अगर ऐसा हो गया तो ये डिस्कवरी India के लिए कोई जैकपॉट से कम नहीं।
पैसा ही पैसा होगा।
वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो, और अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को भी देखना जहां हम बात करते हैं India की न्यूक्लियर बॉम्ब की पॉलिसी के बारे में। अगर पाकिस्तान और चाइना के साथ जंग हुई तो India की क्या पॉलिसी है, तो इसलिए इसको ज़रूर देखना।